जब आप वर्कआउट की बात करेंगे तो वर्कआउट पैटर्न आपको एटलीस्ट एट वीक्स मतलब दो महीने के बाद ज़रूर चेंज करना चाहिए। जिस टाइप का भी वर्कआउट कर रहे हो फॉर एग्जांपल पहले अगर मैं सिर्फ रूटीन की बात करूँ, अगर पहले आप बाइसेप और बैक लगा रहे थे तो अब बाइसेप एंड चेस्ट ट्राई करें, ठीक है, चेंज करें अपने जो मसल हिट कर रहे हैं वो चेंज करें।
ओके, ओके।
देन वर्कआउट पैटर्न, अगर आपका पहले बहुत ज़्यादा कार्डियो आप कर रहे थे तो वेट ट्रेनिंग इंक्लूड करें। वेट ट्रेनिंग के अगर आप बहुत ज़्यादा वेट ट्रेनिंग करें तो high intensity interval training try करें। तो थोड़ा सा चेंज दें और चेक करें आपकी बॉडी क्या सूट कर रही है, क्या रिस्पॉन्स दे रही है, वो इसमें ज़्यादा अच्छा दे रही है, क्योंकि आप सबसे ज़्यादा अच्छे जो गाइड है ना आप अपनी बॉडी के खुद हैं।
क्या रिस्पॉन्ड कर रही है? हाँ।
हुँ।
अगर आप अपनी बॉडी को लर्न करें तो आपको बहुत सारी चीज़ें बताएंगे और आपको खुद आइडिया होता जाएगा कि ये चीज़ मेरे लिए ज़रूरी है, ये मुझे ज़्यादा अफेक्ट देती है, ये नहीं देती। एंड देन अगर डाइट के बारे में बात करूँ तो टू वीक्स के बाद आपको अपना जो डाइट का पैटर्न है वो भी चेंज करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मॉर्निंग में आप ऑमलेट वगैरह ले रहे हैं तो ओट्स लेके ट्राई करें, दोपहर के खाने में अगर आप रोटी ले रहे हैं तो चावल लेके ट्राई करें, चेंज करें अपनी बॉडी को।
ठीक है।
बस आपने ना लगातार एक चेंज के फेज़ में रखना है ताकि उसे पता ना चले और वो लगातार आपके हर चेंज को रिएक्ट करती रहे, रिस्पॉन्स देती रहे।
कि आप उसके साथ क्या करें, हाँ।
तो ये इस तरीके से आप अपने प्लेटू को ब्रेक कर सकते हैं। और नींद बहुत ज़रूरी है, प्लीज़ सोया टाइम पर करें। ये हमें अपने दोनों <laughs> जो होस्ट हैं उनको भी ज़रूर बोलूँगी क्योंकि।
मैं टेन थर्टी बेड पे हो तो ग्यारह बजे मेरी आंख लग जाती है।